दिल्ली पुलिस ने खुले में अवैद शराब बेचते हुए एक साथ वर्षिय बुजूर्ग महिला को गिरफतार किया है। बुजूर्ग महिला की पहचान कल्यानपूरी निवासी नंकी कोर के रूप में हुई है। अवैद शराब की बिकरी की लगातार शिकायते आ रही थी। पुलिस को जानकारी मिली की एक सीनियर सिटीजन बुजूर्ग महिला इलाके में अवैद शराब बेच रही है। पुलिस टीम ने उम्र का लिहाज रखते हुए बुजूर्ग महिला को एक दो बार चेतावनी दे कर छोड़ दिया। लेकिन बुजूर्ग महिला अपने सीनियर सिटीजन का फायदा उठा कर अवैद शराब बेचने के धंदे में लगी रही। दिनांक 29 दिसंबर 2021 को दुपहर लगभग 12 बजे कांस्टेबल सुभाश और महिला कांस्टेबल सीमा इलाके में पैदल पेट्रोलिंग गस्त करने के लिए निकले। गस्त के दोरान मुक्बिर ने जानकारी दी की 11 ब्लॉक मदर डेरी के पास गली में बैठकर सीनियर सिटीजन बुजूर्ग महिला शराब बेच रही है। कांस्टेबल सुभाश ने एसेचो को फोन करके जानकारी दी। दुपहर लगभग एक बजे कल्यान पूरी थाना एसेचो 11 ब्लॉक मदर डेरी पर पहुँचे और एसाइ नवीन कुमार, कांस्टेबल सुभाश और महिला कांस्टेबल सीमा की एक रेडिंग टीम बनाए। मुक्बिर के इशारा करने पर रेडिंग टीम बुजूर्ग महिला की तरफ बढ़ी। महिला कांस्टेबल सीमा ने कट्टे की तलाशी ली। तलाशी की दोरान कट्टे के अंदर हर्याना माका के पैसट शराब के पव्वे मिले। बुजूर्ग महिला की पहचान मकान नंबर 11 बटा 398, कल्यानपूरी निवासी 60 वर्षिय सीनियर सिटीजन नंकीक और पत्नी स्वर्गिय जगदीश सिंके रूप में हुई है। थाना कल्यानपूरी में एफायर संख्या 772 बटा 21 शराब अधिनियम के तहट मामला दर्ज कर 60 वर्षिय सीनियर सिटीजन बुजूर्ग महिला को जेल भेज दिया है। संसनी ओफ इंडिया नेटवर्क अपने आसपास होने वाले क्राइम से सजग रहने और क्राइम वीडियो देखने के लिए संसनी ओफ इंडिया यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और अगर आपने हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि हर क्राइम से आप रहें जागरूप